हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे गाजर मूली और हरी मिर्च का अचार तो यहां मैंने दो मूली तीन गाजर तीन ये मोटी वाली मिर्चे लिए हैं और अगर आप कम तीखा खाते हैं तो आप इस जो मिर्च है उसका इस्तमाल आप अ अच्छे से छील लिया है और धोके रख दिया है अब मैं इसकी चॉपिंग करूँगी तो मैं आपको यह चॉप करने के बाद दिखाती हूं देखी दोस्तों मैंने इसकी कटिंग कर ली है इस तरहां से मैंने मूली को गाजर को काट लिया है और यहां मैंने ये हरी मिर्च जो मोटी वाली थी उसको इस तरहां से काट लिया है मैंने इसके बीज जो है वो नहीं निकाले है मैं बीज समेत ले रही हूं और जो हमारे प अब मैं इन सरे मेटेरियल को एक कपड़े पे दो घंटे के लिए पंखे के नीचे सूखने के लिए रख दूँगी इससे हमारी जो अचार बनेगा उसकी शेल्फ लाइफ जो है वो काफी बढ़ जाती है और अगर आपके पास धूप का है इंतजाम की धूप आती है आपके सदे लिए दो घंठे के लिए किसी कपड़े में सुती कपरे में रख देते हैं और दो घंटे unhappy पाद हम नेहाँ कित्कार बीच में इसे उलखत प्लटल आगे ताकि यह जल्दी भी सूख जाय और इवेली सार्णी तरफ से नीच नीचे रखदिया था और यह. किस तरह से सूख गए हैं और जो मिर्ची के 20 थे वह भी काफी हद तक निकल गए हैं सूखने के बाद तो चलिए बना अब हम फटा-फट से इसका अचार बना लेते हैं तो अचार बनाने के लिए यहां मैंने यह बॉल लिया है और इसमें यह में डाल दूंगी सारा और अब हम इसमें कुछ अपने मसाले आड़ करेंगे तो यहां मैं दो चमज के करीब खल्दी ले रही हूं इसके अलावा थोड़ी सी मैं लाल मिर्च ले रही हूं फ्लेवर के लिए थोड़ा सा ही मैं देगी मिर्च ले रही हूं और यह जो मेरे Pakस नमक है अब मैं यह नमक और अगर आप चाहे तो इसके साथ सा काला नमक भी आड़ कर सकते हैं पर मैं काला नमक इसमें आड़ नहीं करूंगी और इस अचार में नमक जो है आपके टेस्ट से थोड़ा जादा जाएगा और यहां मैं दर्दरी कुटी हुई यह जो हमारी राई होती है वो ले रही हूँ बहुत सिंपल सा अचार है और बहुत जल्दी बन भी जाता है सिर्फ इसका पानी होता है जो हमारी सबजियां होती है उसका मोईस्चर हटाने के लिए हमें इसे सुखाने ज़रूरी होता है औ अगर आप लोगों को कच्छे तेल की नहीं लगता है तो आप इसको पहले अच्छे से घरम कर लिजे तेको और उसके बाद इसे पूरी तरह से ठंडा करके इसमें डाल सकते हैं में अच्छा लगता है तो मैं हमेशा इसमें कच्छा ही तेल डालती हूँ आप अपनी मर्जी से कुछ भी जो है इसमें गरम करके तेल डाल सकते हैं पका कर या फिर कच्छा भी डाल सकते हैं और इसे हमने अच्छे से mix करना है बहुत जल्दी बन कर त्यार हो जाता है यह दो से तीन दिन लगेंगे इसे अगर हम अच्छी दूप में इसे रख देते हैं तो दो या तीन दिन में यह खाने लाइक हो जाता है तो थोड़ा सा तेल मैं इसमें और एड़ करूंगी अब वापस से इसको जो है मिक्स कर दूंगी ऐसे चाहें तो इस अचार में सौम्फ भी भून कर उसे भी पीस कर या कूटकर इसमें कर सकते हैं पर मैं इस अचार को ब्रुती सिंपल तरीके से बनाती हूं और इससे आप एक महीने तक स्टोर करके भी खा सकते है दो महीने भी चल जाएगा और बस इसका जो मॉइस्चर है वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए इसमें तो इसकी जो शेल्फ लाइफ है काफी हद तक बढ़ जाती है तो यह हमारा चार हमने इसको डाल दिया है अब मैं थोड़ा सा जो है इस तरह के कांच का जार ले रही हूं इसमें पहले मैं थोड़ा सा ओईल जो है इसमें डाल दूँगी और इस तरह से इसे घुमा दूँगी तो जो हमारा यह बरतन है कांच का यह बिल्कुल सूखा हुआ है यह इसमें नमी नहीं होने चाहिए गीला नहीं होना चाहिए तो देखिए कितनी पड़फट से अचार बनकर रेडी हो जाता है तो लीजे दोस्तों त्यार है हमारा गाजर मूली और हरी मिर्च का अचार कई तरीकों से बनाए जाते हैं पर यह इजी लगता है मुझे बहुत जल्दी बन जाता है और इसमें कुछ खास मसाले भी इसमें नहीं डलते हैं तो एक बर जुरूर ट्राई करिएगा अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर कीजिए साथ ही साथ बैल ऐकोन के बटन को भी प्रेस कर दीजे ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें तो मुलि आपको तो मुल थे तो ने दाएंगे गाजर मुली